hi friends, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बिहार का बहुत ही फेमस लिट्टी और चोखा की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी होता है फ्रेंड्स, मुझे तो बहुत पसंद है। तो मैं किस तरह से बनाऊंगी आप लोगों के साथ आज शेयर करने जा रही हूँ। इसे आज मैं लकड़ी के आग में बनाऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है 500 ग्राम गेहूं का आटा। तो ओरिजिनल जो लिट्टी बनता है वो गेहूं के आटे से ही बनता है, इसमें मैदा नहीं डाला जाता है। तो मैं इसमें डालूँगी सॉल्ट। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर वन टेबल स्पून डाला है और यहाँ पर वन टेबल स्पून मैंने ऑयल भी डाल दिया। बस थोड़ा सा इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा, बहुत थोड़ा सा डाल रहे हैं, वन पिंच डाल दिया हमने बेकिंग सोडा। अगर आप सॉफ्ट लिट्टी चाहते हैं तो बेकिंग सोडा डालें, अगर आपको कड़क वाला लिट्टी पसंद है तो आप बेकिंग सोडा ना डालें। तो इसमें मैं नॉर्मल वाटर थोड़ा थोड़ा डाल करके इसका सख्त सा डो तैयार कर लूँगी। तो थोड़ा थोड़ा नॉर्मल वाटर डालें, गर्म वाटर ना डालें। तो यहाँ पर देखिए आटा मेरा गूंद चुका है। तो इसे थोड़ा सा मुट्ठी से इस तरह से सेट कर देती हूँ। यहाँ आटा मेरा बिल्कुल रेडी हो गया है। तो इसे मैं कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तब तक मैं बना लेती हूँ सत्तू। तो देखिए यहाँ पर हमने लिया है 250 ग्राम सत्तू, जिसे हमने छान लिया था। अब मैं इसमें मसाले डालूंगी। तो यहाँ पर हमने लिया है कटा हुआ हरा धनिया टू टेबल स्पून, और ये है कटा हुआ गार्लिक जो पत्ता वाला होता है उसे हमने लिया है टू टेबल स्पून। अगर आपके पास ना हो तो आप गांठ वाले लहसुन को भी बारीक चॉप करके डाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने लिया है जिंजर भी, तो जिंजर को भी बारीक चॉप कर लिया है। तो वन टेबल स्पून हमने जिंजर चॉप किया हुआ लिया है। और ये तीन से चार हरी मिर्च है, इसे भी हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। और यहाँ पर है प्याज, ये मेरे पास चार मीडियम साइज़ के प्याज थे जिसे हमने बारीक सा चॉप कर लिया है। तो चलिए पहले डालते हैं सत्तू में प्याज को। प्याज डालने के बाद इसमें हरी मिर्च हम डाल देते हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा चाहते हैं तो और हरी मिर्च डाल दें। इस वक्त ठंडी में बहुत हरे पत्ते वाला लहसुन मिल रहा है, तो अगर आपके यहाँ मिलता हो तो आप ले लें, वरना आप गांठ वाली लहसुन को ही बारीक बारीक कट करके डाल दें, वन से टू टेबल स्पून। तो यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून डाल दिया है पत्ता वाला लहसुन।
इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ठंडी के मौसम में मैं जब भी बनाती हूँ सत्तू का पराठा या फिर ये लिट्टी तो इसमें मैं हरे लहसुन के पत्ते वाले ही मसाला बनाती हूँ। तो यहाँ पर हमने लिया है हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर। आप इस जगह पर साबुत या फिर क्रश किया हुआ भी काली मिर्च ले सकते हैं। तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ अब मैं डालने जा रही हूँ अजवाइन। अजवाइन ये डालना बहुत ज़रूरी है। तो इसे आप हाथों से इस तरह से क्रश कर लें और इसे डालें। तो वन टीस्पून हमने अजवाइन भी डाली है, वन टीस्पून मैं इसमें मंगरेल डाल रही हूँ, जिसे कलौंजी कहते हैं। अब इसके बाद मैं इसमें डालूँगी सॉल्ट। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डाल दें। तो मैंने यहाँ पर one and half teaspoon salt भी डाली है। अब मैं एक नींबू का रस डालूँगी। तो यहाँ पर हमने डाल दिया है वन नींबू का रस। आप अचार का मसाला भी डाल सकते हैं, बट मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर हरे धनिया और लहसुन के पत्ते से मैं सत्तू बना रही हूँ। तो ये बहुत ही टेस्टी होता है लहसुन के पत्ते वाला सत्तू। इसमें मैंने डाल दिया है one table spoon mustard oil. तो लिट्टी में जब भी सत्तू बनाएं तो मस्टर्ड ऑयल ज़रूर डालें। अगर आपके पास ना हो तो नॉर्मल भी डाल सकते हैं, ऑयल जो होता है उसे भी आप डाल सकते हैं, जो यूज़ करते हैं उसे डालिए। मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है, मिक्स कर दें। मिक्स करने के बाद मैंने नमक टेस्ट किया, परफेक्ट है। तो इसे साइड में रखते हैं। हमने चोखा के लिए आलू को बॉयल करके रखा है, तो इसे मसल करके रख देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपने ज़रूरत के हिसाब से आलू लिया है, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से जितना चाहें उतना लें। और इधर मैं अब लिट्टी बनाने जा रही हूँ। तो आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। तो मैंने एक छोटा सा पेड़ा लिया है, इसको मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से बनाते हैं। तो मैंने थोड़ा सा यहाँ पर सूखा आटा डाल दिया है और इसे हल्के हल्के हाथों से मैं बेलन से थोड़ा सा बेल करके फैला दूंगी, बहुत हल्के हल्के हाथों से। तो देखिए यहाँ पर हमने छोटा सा बेल लिया है। अब मैं इसमें सत्तू की जो स्टफिंग बनाई है उसे मैं भरूंगी। तो इस तरह से आप एक हाथ में ले लें आटे का जो हमने बनाया है और इसमें सत्तू को डाल दें अपने ज़रूरत के हिसाब से। और ये अंगूठे से सत्तू को अंदर की तरफ दबाते जाएं और एक हाथ से इसे मोड़ते जाएं। बहुत आसान है इसे बनाना। तो इस तरह से मैंने इसे मोड़ दिया है और ये जो एक्स्ट्रा आटा आया है इसे मैं काट करके हटा दूंगी। तो यहाँ पर मेरा लिट्टी जो है वो रेडी हो गया है। अब मैं आपको दूसरे तरीके से भी दिखाऊंगी बनाने के लिए किस तरह से भरते हैं।
तो ये मैं रख देती हूँ साइड में। और यहाँ पर मैंने एक और छोटा सा पेड़ा लिया है। इसे मैं इस तरह से हाथों से फैला करके कटोरी की जैसा बना लेती हूँ। और इसमें भी मैं इस तरह से सत्तू को दबा दबा करके भर दूँगी। अगर आप कम सत्तू यूज़ करते हैं तो कम ही डालें। मैं तो यहाँ अच्छे से भर भर के डालूँगी और इस तरह से हमने बना लिया है। अगर आप इस तरह से चिपटा पसंद करते हैं तो दोनों हथेलियों से दबा करके चिपटा भी बना लें। तो अब मैं सारे लिट्टी को बना करके रख देती हूँ। तो यहाँ पर हमने चोखा के लिए लिया है ये बैंगन, इसे भंटा भी लोग बोलते हैं। बैंगन को बीच से थोड़ा कट करके देख लेते हैं कि इसके अंदर कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है। तो बिल्कुल साफ़ ये बैंगन है। तो इसे मैं बीच बीच से थोड़े थोड़े दूर पर कट्स कर लूँगी। आप चाहें तो मिर्ची भी और लहसुन छिला हुआ है इसमें लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार टमाटर लिए हैं। इन सबको मैं लकड़ी की आग पर पकाऊँगी। इसमें पहले ऑयल लगा देती हूँ। तो मैंने बैंगन में भी लगा दिया ऑयल और टमाटर में भी लगा दिया है। और यहाँ पर लकड़ी मैंने जलाया है। जलते हुए लकड़ी पे हमने रख दिया बैंगन और टमाटर को। इसमें ये आराम से पक जाएगा। इधर लकड़ी भी जलता रहेगा और बैंगन और टमाटर भी अच्छे से पक जाएगा। तो मैंने उलट पलट दिया है पकने के लिए। बहुत सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है। तो यहाँ देखिए मेरा बैंगन और टमाटर दोनों पक चुका है। मैं इसके छिलके हटा लूँगी। तब तक मैं क्या करती हूँ, यहाँ पर आग मेरा रेडी हो गया है। तो लिट्टी को सेकने के लिए हमने एक जाली रख लिया है। जाली के ऊपर मैं सारे लिट्टी को सजा दूँगी। तो यहाँ पर आग जो है वह बहुत ही ज़्यादा तेज़ है, तो इसे फटाफट से पलटना भी होगा। तो पहले मैं रख लेती हूँ, उसके बाद मैं फटाफट पलटते भी जा रही हूँ, नहीं तो एक तरफ से ये जल जाएगा। लिट्टी जो आग पर बनता है, अगर इस तरह से बनाएंगे तो बहुत आसानी से बन जाएगा। लिट्टी कई तरह से लोग बनाते हैं। कोई गोईठा जो जिसे उपला बोलते हैं उस पर भी बनाया जाता है, उस पर भी जो लिट्टी बनता है वो भी बहुत टेस्टी होता है। और ये लकड़ी के आग पर भी टेस्टी बनता है। आप अगर कढ़ाई में भी बनाना चाहते हैं तो वैसे भी अच्छा टेस्टी बनता है। तो आप किसी भी तरह से बना सकते हैं, जैसा आपको कंफर्ट लगे आप बनाइए। ये मेरे बिहार का बहुत ही फेमस रेसिपी है। तो इसे हम लोग ठंडी में बनाते हैं बहुत ज़्यादा। जब भी ज़्यादा सर्दी महसूस होती है तो हम लोग लिट्टी बनाते हैं। बिहार में हर जगह litti chokha आपको होटल्स वगैरह में या ठेले में, ढाबे में मिलेगा। तो यहाँ का ये बहुत ही फेमस ये रेसिपी है, बहुत लोग शौक़ से इसे खाते भी हैं। तो ये देखिए लिट्टी जो है वो मैं घुमा घुमा करके सेक रही हूँ। बहुत ही आसान है इसे बनाना और बहुत ही टेस्टी होता है।
तो देखिए ये जो मेरा लिट्टी जो जो पक गया है, वो फटफट गया है। तो इस तरह से सारा लिट्टी फट जाएगा। तो समझिए कि आपका लिट्टी जो है वो सिक चुका है। तो यहाँ मेरा लिट्टी सिक गया था तो मैं इसे हटा देती हूँ और जो बाकी है उसे भी सेक लूँगी। और इधर हमने जो बैंगन और टमाटर पका करके रखा है, उसके छिलके हटा देते हैं। छिलके हटाने के बाद पहले मैं चेक करके देख लूँगी कि बैंगन के अंदर कोई कीड़ा वगैरह तो अंदर अंदर नहीं है। अगर नहीं होगा तो मैं इसे अच्छे से पहले चाकू से कट करूँगी, उसके बाद मैं इसे पोटैटो मैशर से मैश कर लूँगी। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने सबको कट कर लिया है चाकू से। उसके बाद अब मैंने पोटैटो मैशर से इसे मैश भी कर लिया है। इधर आलू को भी हमने बॉयल करके मसल करके रखा था और ये बैंगन, टमाटर सबको हमने एक साथ मिक्स कर दिया है। इसमें हम डाल देंगे प्याज, हरा धनिया चॉप किया हुआ, जिंजर और हरी मिर्च और ये लहसुन का पत्ता जो है इसे डाल देंगे। आप अपने हिसाब से, अंदाज से जितना डालना चाहते हैं उतना डाल दें सारे मसाले। हमने यहाँ पर सॉल्ट भी डाल दिया और थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल वन टीस्पून ऐसा डाल दिया है और सबको मिक्स कर देंगे। अगर आप थोड़ा पतला पसंद करते हैं तो हल्का सा गुनगुना वाटर भी आप इसमें डाल करके और अच्छे से मिक्स कर दें। तो चोखा जो है रेडी हो गया है। तो मैं क्या कर रही हूँ कि एक एक लिट्टी लेकर के घी में डुबो डुबो करके इसे रखते जा रही हूँ। तो ये घी लगाइएगा ज़रूर फ्रेंड्स। तो यहाँ मैं आपको दिखा रही हूँ कि कितना परफेक्ट मेरा बना है लिट्टी, अंदर से बिल्कुल सिक गया है। तो मैं आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ, एकदम सॉफ्ट बना है। और इसे कैसे खाते हैं मैं आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ले लिया है भरता। तो आप भरता कहें, चोखा कहें, दोनों भी बोल सकते हैं। हरी चटनी के साथ इसे आप इंजॉय करें। भरता और हरी चटनी से बहुत ही टेस्टी लगता है। बहुत लोग इसे घी में डुबो डुबो करके भी खाते हैं। तो मेरे तो मुंह में अभी से पानी आ रहा है फ्रेंड्स। मैं जा रही हूँ अब अपने लिट्टी और चोखा को एंजॉय करने। तो आप लोगों को ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, share करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे subscribe भी कर दें और पास वाले बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई और आसान सी रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। Thanks for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।